नमस्ता बैच्चों तो आभी जो बेसिक कोर्स है जो मैं कंटिन्यू कर रहा था एडवार्वक फ्रिक्वेंसी अभी वो थोड़ा होल्ड रहेगा अभी केंद्री वी दिया लएका थोड़ा कोर्स हम लोग प्रोसेस करेंगे आज पेज 97 फेक्टर ट्री देखिए किताब खोलिए पेज 97 फेक्टर ट्री छोटे मोटे ट्रीक से मैं आपको बताऊंगा जो आपके दिमाग में इसे बैठ जाएगा आपको बहुत इजी लगेग किस तरह से फेक्टर ट्री बनाके हम लोग किसी भी नंबर को प्राइम फेक्टर के प्रोडॉट के हिसाब से आप उसे कंबर्ट कर सकते हैं तो देखिए एक नंबर लिखा गया है 18 एक नंबर लिखा गया है वहाँ पर 18 ठीक है इसे सर्किल किया गया है वहाँ पर 9 & 2 18 को 9 & तो इसे सर्किल किया गया है मतलब इसे नाइन टेन टू इन दोनों फेक्टर्स के प्रोड़ोट में करें तो एटीन को पहले नाइन को थीक है नाइन को तो टोड़ेंगे तो ममत होगा कि तो देखिये हमें तीन प्राइम नंबर मिल गये यह वाला एक यह वाला एक और यह वाला खरितो यह जिए प्राइम में चुभत्त को थीन इन टीनesเข ररोट के हिसाब तोadanon equal to 3 into 3 into 9 ठीक है यह वाला एक दिया गया है और एक question में दिया गया है look at the factory tree now can you make another tree like this तो 18 को हम और भी एक टेरे से कर सकते हैं ठीक है तो 18 पता है 6 3 जा 18 6 into 3 यह भी 18 है 3 prime number है तो इसे यहीं पर hold करेंगे 6 composite number है तो composite number को ही हम prime number के product के इसे आप से convert करेंगे तो 2 3 जा 6 तो 3 prime हमें मिल गए यह देखी तो यह वाला prime है यह वाला prime है यह वाला prime है तो यह जो 18 है इस तरह से भी हम कर सकते हैं 2 into 3 into 3 2 into 3 into 3 confirm तो दूसरा जो लिखा गया है in how many ways can you draw a factor 3 for 24 draw three of them below 24 को अभी हम सबसे छोटा वाला prime number से पहले शुरू करते हैं हम लोग हमारे लिए easy रहेगा सबसे smallest prime number है 2 तो 24 जो है यह 2 से divisible है क्यों once place में 4 है divisibility rules भी आप लोगों 20 यह composite number यह prime number हो गया यह composite number हो गया अभी इस composite को भी प्राइम में convert करेंगे तो फ्राइम या फिर दो प्राइम के प्रोडुक्ट के हिसाब से अगर करेंगे तूजी जा 12 यह प्राइम नमबर मिल गया यह फ्राइम नमबर मिल गया लेकिन जो है यह composite number है शिक्स को अभी तोड़ेंगे तो त्री जा शिक्स यह दोनों प्राइम नमबर मिल गये अभी प्राइम नमबर के प्रोडुक्ट के हिसाब से अगर 24 को हम कंबर्ट करेंगे तो यह हो जाएगा 3 2s and 1 3 तो यह हो जाएगा 3 2 3 यह फ्राइम नमबर से 3 दो और एक प्राइम नमबर 3 है 2 2 जा 4 2 जा 8 3 जा 24 यह हो गया एक प्रोसेस 24 अगर हम 24 को और एक तरह से बनाएंगे 24 को पहले हम 2s and 12 एक प्राइम दूसरा प्राइम देखते हैं 3 से यह दिविजिबल होगा या नहीं यह 3 से भी डिविजिबल है क्योंकि 24 जो है यह 3 से डिविजिबल है डिविजिबलिट इन दोनों को प्लस कर दिविजिए 2 फ्लस 4 कितना हुआ 6 6 जो है यह 3 से डिविजिबल है 3 2 जा 6 ठीक है यह जो पूरा नमबर है यह 3 से डिविजिबल हो जाएगा तो 3 6 जा 3 6 जा 18 होगा 3 8 जा 24 तो 3 हो गया प्राइम इसे यही फे होल करेंगे अभी कॉम्पोजिट को तोड़ेंगे 4 8 जो है 2 4 जा 8 यह प्राइम हो गया कॉम्पोजिट को फिर तोड़ेंगे 4 को 2 2 जा 4 तो देखिए कितने प्राइम सामें मिले 1 2 3 4 तो यह जो 24 है 3 2 1 3 3 2 1 3 इस तरह से भी हम बना सकते हैं 2 12 करके या फिर 3 8 करके भी बना सकते हैं और एक 24 का भी हम बना सकते हैं इसे साफ कर देता हूं में अभी और एक 24 का हम बनाएंगे यहां पर 24 24 को अभी 3 गिया फिर क्या देखेंगे और एक प्राइम नंबर दखेंगे 5 से तो नहीं होगा लेकिन यहां पर और दो कॉंपोजित नंबर भी ले सकते हैं 2 गिया 3 गिया 4 से देखेंगे 4 6 जा लेकिन यह दोनों ही कॉंपोजित नंबर है अभी 4 को हम दो प्राइम फेक्टर के मल्टिपल में कनबर्ट कर सकते हैं यह देखिए टूटू जा 4 हो गया 6 को देखिए 6 को भी हम 2 3 6 करेंगे यह दो प्राइम होगे तावी देखिए 1 2 3 4 हम सिर्फ प्राइम नंबर को ही लेंगे विसलिए प्राइम नंबर को मैं सब क्राइंग किया हूं यहांपर तो यहां प्राइम दूसरा composite एक प्राइम दूसरा composite इस हिसाब से हम इसे कनबट कर सकते हैं एज़ प्रोड़क्ट अफ प्राइम नंबर्स ठीक है किसी भी नंबर को खतम हो गया इसे मैं आभी साफ कर देता हूँ बहुत दीजी है आप भी प्राक्टिस कीजिए बहुत सारे नंबर्स लेके 16, 18, 24 एसे नंबर्स लेके आप प्राक्टिस कर सकते हैं टाइलिंग प्रोड़म एक है देखिए पैस 97 देखिए अनू का घर है ऐसा गरन है यह है अनू का घर है घर के अंदर एक गरन है अनू साउस इन देखिए अनू साउस में यह वाला एक गरन है क्या है यह वाला गरन है गरन के बीच में एक टाइलिंग करना है यहाँ यहाँ पे लिखा गया है इन देखिए अनू के घर पे एक गरन है गरन के बीच में एक रस्ता बनाना है मेसोन जो काम करता है ना मिस्टरी ठीके इंट रेड सिमेंट लेके जो काम करता है वो बीच में एक रस्ता बनाएगा इसे यहाँ पे एक रस्ता बनाएगा कैसे रस्ता बनाएगा यहाँ पे टाइल वो डालेगा यहाँ पे इस फ्लोर में टाइल डालेगा इसे यह सब टाइल है टाइल दा लगा लेकिन इस टाइल का लेंद कितना है टाइल का लेंद कितना है दो फिट तीन फिट पांच फिट टू फिट त्री फिट फिट फाइब फिट यह जब मिजर्मंट है यह टाइल का लेंद है दो feet का tile, तीन feet का tile या फिर पांस feet का tile लगा के ये mason जो है वो जो mystery है ये वाला काम वो path वो रस्ता बनाएगा ये तीन measurement उसे दिया गया है दो feet वाला tile है, तीन feet वाला और पांस feet वाला tile है the mason tile, the first row with two feet light tiles, the second row with three feet tiles and the third row with five feet tiles ये जो और एक row बना देते हैं, ऐसे suppose ऐसे drawing में इधर उधर हो जाएगा लेकिन समझ लीजिए, तीन तरह का tile लगाया है एक है दो feet वाला, दूसरा है तीन feet वाला, और तीसरा है पांस feet वाला number of tiles यहाँ पे differ केरेंगे, मैं यहाँ पे इसे भॉक्स बना दिया, रॉक में लेकिन दो, तीन, पांस, यह तीन मिजरमेंट वाला tile लगा के वह एक path बनाएगा, दो मैं इसे नट कट एन अप दे टाइल, यहाँ पे यह cutting नहीं करेंगा, कहीं पे cutting नहीं होगा, पूरा whole tile लगाया जाएगा वहाँ पे, उस रस्ते पे, cutting नहीं किया जाएगा, then what is the shortest length of the path, then what is the shortest length of the path, तो यह जो रस्ता है, सबसे सबसे छोटा जो होगा, सबसे छोटा रस्ता जो बनाएगा, वो बीच में, जो सबसे छोटा वाला, वहीं चीज लिखा गया है, the mission has not cut any of the tile, then what is the shortest length of the path, वो बीच में रस्ता तो बनाएगा, लेकिन उस रस्ता का लेंथ हमें पता नहीं, दो फिर, तीन फिर और पांच फिर वाला टाइल लेके बीच में जो रस्ता बनाएगा, उस रस्ता का सबसे छोटा लेंथ क्या होगा, shortest, वा पे देके लिखा गया, shortest length of path, shortest length of the path, will be the LCM of 2, 3 and 5, 2, 3 and 5 का LCM ही होगा, shortest length of path, 2, 3 and 5, इन तिनों का क्या LCM होगा, shortest length of path, सबसे छोटा रस्ता क्या होगा, इन तिनों का LCM, देखिए, यह तीन जो हैं, यह तीनों प्राइम नंबर से, तो LCM वाला वीडियो में उल्लेदी बना चुका हूँ, डीटेल में वहाँ पे समझाए गया है, आप जाके वहाँ पे भी check out कर सकते हैं, तो यह as because यह जो तीन नंबर से हैं, यह प्राइम नंबर से हैं, क्या हैं? तो प्राइम नंबर से इन तीनों का LCM होगा, इन तीनों का product होगा, इनका LCM, यह वाला एक रूल्स भी है, ठीके, तीन प्राइम नंबर से का LCM हमेशा इन तीनों का product होगा, product मतला 2 into 3 into 5, 30, तो यह अगर 2 फित, 3 फित या फिर 5 फित वाला टाइल लगाएगा, तो 30 feet 30 feet तो यहाँ पर will be the LCM of the 2, 3 and 5 यह कितना होगा which is which is 30 यह वाला 30 feet समाझ में आ गया तो अनूज के घर पर एक रस्ता बनाना है उस मेसोन को या फिर उस जो मिस्त्री जो काम कर रहा है उसे एक रस्ता बनाना है 3 measurement का टाइल दिया गया है 2 feet, 3 feet and 5 feet उसे बोला गया है सबसे छोटा रस्ता कितना feet का बना सकते हैं आप सबसे छोटा रस्ता सबसे छोटा रस्ता मतलब हम इसा एलसियम पर ही focus करेंगे हम सबसे छोटा तो दो तीन और पांथ का एलसियम जो होगा वही होगा सबसे छोटा वाला रस्ता क्योंकि वहाँ पर टाइल समय कातना नहीं है वहाँ पर टाइल हमें कातना नहीं है तो फिर इन तिरों का एलसियम ही 30 feet ठीक है यह वाला confirm हो गया इसे मैं अभी साफ कर देता हूं इसे साफ कर देता हूं मैं अभी तो बहुत आसाल है कुछ problem नहीं है LCM थोड़ा अच्छे से practice कीजिए 2 feet 3 feet और 5 feet तो page 97 अभी खतम हो गया अभी और एक question यहां पर है page Manoj has made a new house he wants to lay tiles on the floor पसीना बहुत आ रहा है गर्मी है यहां पर Manoj has made a new house he wants to lay tiles on the floor the size of the room is 9 feet 12 देखिए Manoj एक नया घर बनाया है उसमें वो tiling करना चाहता है floor tiling floor में tiling उस घर का length और breadth हमें पता है एक है 12 feet दूसरा है 9 feet इस चीज़ पर थोड़ा ध्यान दीए 9 x 12, 9 feet x 12 feet देखिए लिखा गया है 9 feet x 12 feet in the market there are three kinds of square tiles मार्केट में तीन तरह के square tiles इसे मिल दे हैं तीन तरह के tile हमें मार्केट में मिल दे हैं उसका floor का तो size है 9 feet ब्रेथ है 9 feet इसे बोलते हैं breadth छोटा वाला measurement हमेशा breadth होगा और बड़ा वाला हमेशा होगा length इसे बोलते हैं length length हमेशा बड़ा होगा और breadth हमेशा छोटा होगा confirm तो अब तीन तरह के tiles मिलते हैं 1 into 1 एक होगा 1 foot into 1 foot सपोज ये बाला दूसरा होगा 2 foot 2 foot 2 feet into 2 feet और तीसरा होगा 3 feet into 3 feet ये बाला होगा 3 feet into 3 feet यहां पर अच्छे से ध्यान दीजिए which size of tile should he buy for his room so that he can lay it without cutting यहां पर भी वही cutting नहीं करेंगे cutting नहीं होगा बस tiling करना है तो tiling करने के लिए हमें दो चीज यहां पर focus करना पड़ेगा breadth और length यहां पर यह जो tile खरीद के लाया है three kinds of square tiles लिखा गया है square tiles square लेकिन यहां पर तो square नहीं है यह rectangular size है इसका floor क्यूंकि यहां पर breadth और length यह दोनों अलग measurement के है breadth छोटा है length बड़ा है breadth 9 feet length 12 feet लेकिन tile है sub square equal size होगा sub side ठीक है तो यहां पर हम लोग क्या करेंगे देखिए एक feet वाला tile जो है one feet अगर length और breadth whole number से 9 है 8 है 7 है 6 है 5 है कोई भी number है या फिर breadth और length अगर whole number है तो वहां पर one into one जो tile है यह हमेंसा हर जगह पर fit हो जाएगा क्योंकि one is the common factor of any number one से हर एक number divisible हो सकता है one is the common factor of any number किसी भी number का one हमेंसा common factor के लाएगा तो यहां पर जो 9 feet 12 feet है अगर वो one feet वाला tile लाता है one into one size का tile लाता है तो यह easily fit हो जाएगा तो यहां पर one feet वाला tile लाएगा तो यहां पर होगा nine क्योंकि यह square size का है यहां पर nine tiles से लाना पड़ेगा एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो यहां पर nine होगा यहां पर कितना होगा 12 one two three four five six seven eight nine ten eleven और 12 ठीक है तो यहां पर और एक size का दिया गया है two by two मतलब two feet into two feet तो पहले देखते हैं two feet वाला tile fit होगा या नहीं तो अगर two feet into two feet दिया गया है तो इन दोनों को पहले divide करेंगे दो feet से यह divisible हो रहा है या नहीं breath को देखते हैं nine feet है breath तो nine divided by हमें tile लाना है दो feet वाला तो two four जा eight minus करेंगे तो one तो यह nine जो है यह two से divisible नहीं होगा it means हम अगर two feet वाला tile खरिद के लाते हैं तो यह nine feet में set नहीं होगा लेकिन यहाँ पे twelve feet में set हो जाएगा देखिए twelve divided by two करेंगे two six जा 12 मतलब यहाँ पर अगर six tile सम रखेंगे एसे एसे करके छे टाइल अगर सजाएंगे तो यह 12 feet हो जाएगा लेकिन यहाँ पर जो दो दो feet वाला tile लगाएंगे दो चार छे आठ यह 8 तक तो जाएगा लेकिन आठ के बाद डारेक 10 और एक tile अगर लगाएंगे तो 10 हो जाएगा लेकिन यह यहाँ पर 9 है तो यह divisible नहीं हो रहा है इत्मिस यह 2 feet वाला tile यहाँ पर fit नहीं होने वाला हमें बस tile का जो size है और breadth और length है इन दोनों को यह tile का size जो है divisor लेके इन दोनों को dividend लेके divide करने से answer में मिल हैं 3 feet 3 feet square size का है 9 को हम 3 से divide करेंगे तो यह हो जाएगा 339 मतलब यह divisible है 12 से भी divide करेंगे 3 को 3 से 12 को divide करेंगे 3412 यह भी divisible हो रहा है मतलब 3 feet वाला tile जो है यह 12 and 8 में fit हो जाएगा without cutting समझ में आ गया तो हमें क्या करना है कैसे निकालना है answer यह जो field का या फिर room का कोई भी चीज़ कोई भी floor का कुछ भी हो इन दोनों को टाइल के size से divide करना है सपोज यहां पर और एक चीज़ दिया गया है वान फिट सपोज एक टाइल हमें दिया गया है यहां पर है मैं एक एक जाम्पूल ले रहा हूं इसे साफ कर रहा हूं यह तो कोपी बें नहीं है लेकिन समझने के लिए आपको इजी अब है तो यह चीज़ आपके समझ में आगया बस एक ट्रीक बता रहा हूं अगर यह size square नहीं हुआ रेक्टेंगुलार हुआ कि अगर यह जो टाइल है कि यह लेंफ है कि अगर यह size rectangular हुआ रेक्टेंगुलार टाइल यह square टाइल लहीं है रेक्टेंगुलार साइड वो size यह 1 इंटो 2 1 इंटो 2 मतला 1 feet से 2 feet यह होगा 1 feet यह होगा 2 feet सपोज यह होगा 1 feet यह होगा 2 feet यह होगा 2 feet यह से टाइल का size होगा दो फीट तो यह वाला टाइल इसमें फीट होगा या नहीं देखिए वान को अगर हम नाइन से मैं पहले भी बता चुका वान जो है तो वान नाइन फीट में भी सेट हो जाएगा थीक है बारा टाइल लाएंगे एक फीट वाला तो यह बारा टाइल फीट हो जाएगा यहाँ पर विदाउट कटिंग नाइन टाइल लाएंगे एक फीट वाला एक फूट वाला तो यहाँ पर भी यह सेट हो जाएगा विदाउ करेंगे सब्सकूद यह वान है यह दो फीट दो फीट मतलब क्या है लेंठ होगा ये बड़ा है तो लेंठ लेंगे यह चोटा है तो ब्रेफ लेंगे यह ब्रेर्फ जो है वन यह तो सेट हो जाएगा मैं यहाँ पर 1, 1, 1, 1, 1, एसे 9 रखेंगे, ठीकए, 1 feet, breath, यहाँ पे 9 रखेंगे तो हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे जो 2 feet है, यह देखिए, length of breath, यह 1 feet वाला हो जाएगे, यह जो 2 feet है, 1 into 2 है ना, लेकिन यहाँ पे जो 1 into 2, यह rectangular 1 में 9 हो जाएगा, 2 feet में 2 into 12 करेंगे, यह 1, 9 जा 9, मतलब यह सेट हो जाएगा ब्रेट में यह एक फीट ब्रेट में सेट हो जाएगा लेकिन यहापे दो फीट जो है वह हम लेंद के लिए लेंगे तो 12 को हम अभी लेंद के लिए लेंगे तो 2 जो है जब स्क्वेयर में था तो यह 9 सेट इवीजिबल नहीं हो रहा था इसलिए यह फीट नहीं हो रहा था वहाँ पर कटिंग करना पड़ता था लेकिन जब एक फीट से 2 फीट वाला टाइल लेंगे एक फीट से दो फीट यह दिवीजिबल हो जाएगा इस चीज को बताना का मतलब इतना ही था मुझे अगर टाइल रेक्टांगुलर साइज का है और फिल्ड भी रेक्टांगुलर साइज का है तो लेंथ और ब्रेंथ इंग दोनों को डिवाइड करना पड़ता है लेंथ को लेंथ के साथ डिवाइड करेंगे ब्रेंथ को ब्रेंथ के साथ डिवाइद करेंगे वान अगर यह अगर एक फीट का ब्रेंथ है एक फीट लेंथ है दो फीट तो ब्रेंथ लेंगे एक फीट अगर लेंथ है दो फीट तो यहां पर एक दो तीन चार पांक छे साथ आठ नो सपोज यह 9 टाइल ही से हो गए यहाँ पर 9 टाइल डालेंगे तो यह कभर हो जाएगा ब्रेथ कभर हो जाएगा और जो लेंथ 2 फीट है 2-2 फीट मतलब हमें 12 फीट दिया गया है तो 12 डिवार्ड़ बाई 2 कर देंगे यहाँ पर हमारा लेंथ टाइल का लेंथ 2 फीट है 12 डिवार्ड़ बाई 2 6 मतलब 6 टाइल इसे 1, 2, 3, 4, 5 यह वाला 6 टाइल इसे 2, 4, 6, 8, 10, 12 यह हो गया ना 12 फीट तो यह फीट हो गया ना लेकिन यह अगर स्क्वेर साइज का होता यह 2, यह 2 यह 2 फीट, 2 फीट यह 12 में सेट हो जाएगा 9 में सेट नहीं होता yüzden यहाँ पर हम 1 फीट लिए हैं तो यह 9 में सेट हो जाएगा transforms टाइल का लेंथ और फिल का लेंथ टाइल का ब्रेट और फिल का ब्रेट ठीक है? divide करने से भी हम पता कर चकते हैं यह feet होगा या cutting करना पड़ेगा मैं इसे साफ कर दता हूँ आभी यह चीज में आपको ओर थोड़ा सा confirm करवाने के लिए समझाया था यहां पर square size का था तो problem हो रहा था लेकिन अगर rectangular size हो गया तो field का और tile का length length bread bread हम divide करके भी पता कर सकते हैं यहां पर देखिए question number 398 देखिए Rani's house, Gita's house, Nassima's house तीन दोस्त Rani, Gita and Nassima live near each other एक दूसरे के पास यह तीनो रहते हैं the distance from their house to the road is 90 feet तीनो का घर इसे बनाय गया है तीनो का घर इसे बनाय गया है तीनो का घर इसे बनाय गया है तीन दस्ता बनाय गया है इस रस्ते का length है 90 feet यह भी 90 feet यह भी 90 feet तीनो का घर रानी का यह है रानी रानी का घर है यह है Gita यह है नसीमा तो यहां पर question दिया गया है they decided to tile the path to the road इन road को यह लोग tile बिचाएंगे यह जो road है main road से यह connect हो रहा है ऐसे ठीक है they all bought tiles of different designs and length different lengths के tile लाए है different design के tile लाए है रानी bought the shortest tile यह सबसे छोटा टाइल लाई है सबसे छोटेस्ट टाइल shortest tile ठीक है पता चल गया गिता बोर्द मिडल यह middle length वाला यह middle length वाला जो टाइल है वो लेके आई है middle sized नसीमा बोर्द लोंगेस्ट टाइल यह जो नसीमा है यह सबसे लोंगेस्ट टाइल लेके आई है longest tile तो अभी हमें क्या पता करना है देखते है if they could tile the path without cutting any of the tiles what is the size of the tiles each has bought suggest three different solution explain how you get this answer देखिए तीन दोस्त तीन तरह के tile लाए है सबसे छोटा length रानी लाई है middle length गीता और सबसे बड़ा नसीमा देखिए सबसे बड़ा मतलब 90 feet का तो एक tile नहीं मिलेगा ठीक है 90 feet का tile मिलता है यह उसे कैसे लाएंगे 90 feet मतलब कितना लंबा है तो उसे पुरा मतलब रस्ता ब्लोक हो जाएगा इसा tile नहीं मिलता मेरे ख्याल से 3-4 feet तक tile मिलता है उससे बड़ा 10 feet 15 feet वाल टाईल ऐसा नहीं होता ठीक है फिर भी हम इन तीनों को comparatively बताएंगे देखिए सबसे छोटा लेंध जो है 1 होगा पहले भी मैं अभी बताएंगे 1 is the smallest factor of any number तो सबसे छोटा वाला जो है 1 feet वाला tile अगर 1 feet वाला tile रानी लेके आती है तो ऐसे ऐसे करके 90 tiles वो डालेगी 90 divided by 1 करेंगे 90 divided by 1 1 90 जा 90 हो जाएगा खतम ठीक है तो यह 90 tiles यह डालेगी 90 tiles 1-1 feet का वाला 1-1 foot सोरी यहाँ पर foot लिखना था मैं feet लिख दिया singular है ठीक है तो middle length वाला एक के बाद हमें कैसे पता चलेगा सबसे smallest है 1 1 के बाद होगा tile का size 2 लेते है ठीक है 2 जो होगा यह 90 से divisible हो जाएगा यह देखिए 2 2-4 जा 8 1-0 2-5 जा 10 हो गया ना तो 45 tiles यहाँ पर ऐसे ऐसे करके गीता खरीद के लाएगी यह होगा 2 feet कितना tile उचे खरीदना पड़ेगा परेग 45 tiles उचे खरीदना होगा गीता को ठीक है और सबसे बड़ा वाला क्या होगा यह 3 से 2 के बाद 3 भी एक नंबर है 3 से divide करके तो यह 3 feet वाला tile भी तो मिलता है ना तो 90 divided by 3 करते हैं 3 3 जा 9 0 3 0 जा 0 यह भी divisible होगा 30 ऐसे 30 tiles डालेंगे तो यह 3 feet वाला tile खरीद के लाएगी 30 tiles उचे खरीदने पड़ेगे हमें कैसे यहां पर लिखा गया है explain how you get this answer देखिए सबसे छोटा वाला जब हमें question पूछा गया तो हमें पता है 1 is the smallest factor of any number तो एक foot वाला tile जो है वो हमें बिलता है तो यहां पर रानी को हमने छोटा वाला tile एक foot वाला tile दे दिया दूसरा middle उसके बाद वाला जो नंबर है कौन सा नंबर है counting number 1 के बाद 2 तो 2 feet वाला tile भी मिलता है 3 feet वाला tile भी मिलता है हम देखे 90 feet है 2 feet वाला tile भी मिलता है तो 45 tiles अगर गीता खरिट के लाएगी तो यह cover हो जाएगा without cutting 90 feet का जो path है उसमें tiling हो सकता है उसके बाद 3 3 से भी 90 divisible है 3 feet का tile भी मिलता है तो divide कर दिया 90 से 3 लेकिन यहाँ पर number of tiles दिया नहीं गया है question पूछा नहीं गया है मैं यहाँ पर divide कर देखे total length divided by the length of the tile 3 feet तीक है अगर 3 feet से divide करते हैं तो यह 30 tiles यहाँ पर feet हो जाएंगे 90 feet समझ में आगे आभी तो यह हो गया आपका answer 3 different solution यह वाला है different solution तो यह वाला एक solution है 1, 2, 3 सबसे छोटा middle सबसे बड़ा और tile का size आँ अगर differ करेंगे size जगन differ करेंगे अगर यहाँ पर 2 feet के जगे पर 1,5 feet लगाएंगे देखिए 1 sorry यह चल नहीं रहा है देखिए यह जो 1 feet है 1 foot sorry 1 foot जो है यह 12 inches कहलाते है 12 inch को 1 feet बोलते है और जो 1 inch जो है यह है 2.54 cm इस unit को याद रखिए 1 foot जो है यह 12 inches कहलाता है 1 inch जो है 2.54 cm इस unit को याद रखिए हम अगर देख फूट वाला tile भी लाते हैं देख फूट वाला tile भी अगर लाते हैं 1 foot तो सबसे स्मोलेट है 1 foot 2 foot या फिर 3 foot एसे भी tile लगा के भी इसे set कर सकते हैं cutting करना नहीं पढ़गा cutting करना पढ़गा या नहीं पढ़गा कैसे पता चलेगा? divide कर गे 90 को अगर यहाँ पे 2 foot के जगे पे dead foot वाला हमें लगाना है cutting करना पढ़गा या नहीं पढ़गा कैसे पता चलेगा? तो 90 divided by dead foot dead foot मतलब कितना? 1.5 feet 1.5 feet को हम इस तरह से भी लिख चकते हैं 90 divided by 15 by 10 आपको school में पढ़गा decimal to fraction तो इसे जब हम confirm करेंगे यह जो second fraction वाला यह 15 by 10 है यह 10 उपर numerator के साथ multiply हो जाएगा मतलब 90 into 10 divided by 15 हो जाएगा समझवागा 15 को 90 से कार दीजिए 15, 6 जा, 90 10, 6 जा, 60 मतलब यह 60 tiles अगर हम यहाँ पर डालेंगे अगर 60 tiles यहाँ पर हम डाल रहे हैं तो dead foot वाला tile भी अगर dead foot वाला tile हम सेट करेंगे तो यह 60 tiles यहाँ पर हमें लगवाने परेंगे फीट करने परेंगे without cutting ठीक है? आज के लिए बस इतना ही next time log can you see the pattern? यह वाला चीज परेंगे जो आज मैं समझाया अच्छे से उसे practice कीजिए बहुत सारे numbers लीजिए factor tree बनाईए prime factors के product के इसाब से उसे कनबद करके देखिए ठीक है? Thank you